अस्सलाम वालेकुम एस्पिरेंट्स, वेलकम बैक। सो जैसे कि मैंने प्रीवियस video में कहा कि नेक्स्ट में हम डिस्कस करते हैं कि mpt का जो Challan form है उसे एक तो डाउनलोड कहाँ से करना है, दूसरा उसे फिल कैसे करना है, फिल करने के बाद उसे सबमिट कहाँ करवाना है, तीसरा ये हो गया सबमिट का ऑप्शन, ठीक है, मतलब सबमिट वाला काम। उसके बाद चौथी चीज़, सबमिट करवाने के बाद उस Challan का जो है वो आपने क्या करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखती हैं, इसी video में बताती हूँ मैं आपको। तो सबसे पहला स्टेप, आपने सेम गूगल पे जाना है, F P S C dot G O V dot P K, यानी fpsc की जो ऑफिशियल website है वही सर्च करनी है। आपके सामने website आ गई। website आने के बाद थ्री डॉट्स पे क्लिक, ठीक है, यहाँ पे डेस्कटॉप साइट पे आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह से website अगेन ओपन हो जाएगी जैसे हमने प्रीवियस video में देखी। तो यहाँ पे आपने ये अप्लाई ऑनलाइन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे second option M C Q based test, इस पर क्लिक। और यहाँ पे ये जो चारों, ये जो रेड में दिख रहे हैं, ये चारों हमारे पास पी डी एफ्स हैं, ठीक है। एक में हमारे पास रूल्स बताए गए हैं css के, mpt के, दूसरे में उसका सिलेबस बताया गया है, तीसरे में ऑनलाइन अप्लाई का बताया गया है, चौथे में उसका Challan form बताया गया है। ऑनलाइन अप्लाई का प्रोसीजर वैसे आपको अब डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि मैंने आपको उसका बता दिया है, ठीक है। और यहाँ पे जो फर्स्ट वन है उसके रूल्स जो हैं इसको भी हम बाद में देख लेंगे। और जहाँ तक बात है सिलेबस की, तो सिलेबस अगर आप ये डाउनलोड करते भी हैं तो इसमें कंफ्यूज होंगे आप, क्योंकि इसमें सिर्फ कुछ सब्जेक्ट्स का सिलेबस है, बाकियों का नहीं है। तो सिलेबस में हम कल बात करेंगे। अभी जो बात करनी है वो download Challan form, इस पर क्लिक करना है। मैंने डाउनलोड पहले कर लिया है, अगेन करना है तो आप कर लें, ठीक है। आपने सिंपली यहाँ पे डाउनलोड अगेन की जगह डाउनलोड लिखा हुआ आएगा, डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपके पास वो सिंपली आपने उसे ओपन कर लेना है। ये डाउनलोड हुआ है मेरा Challan form। Challan form download हुआ है। इसमें देखिए चार बिल्कुल सेम एक जैसी कॉपीज़ हैं, ठीक है। इसमें पहली जो है हमारे पास, इसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये बैंक्स कॉपी है, ये टॉप पे। दूसरे पे लिखा हुआ है कि ये ट्रेजरीज कॉपी है। तीसरे पे लिखा हुआ है कि ये कैंडिडेट्स कॉपी है। चौथे पे लिखा हुआ है कि ये fpsc कॉपी है। वैसे हमें नाम से शो हो रहा है कि कौन सी कॉपी कहाँ लगेगी, लेकिन मैं आपको अगेन बता देती हूँ, ठीक है। अब आपने ये जो टॉप वाली चीज़ें हैं इनको वैसे ही छोड़ देना, इनको कुछ नहीं करना। इसमें ये जो नीचे चीज़ें हैं, ये नेम ऑफ कैंडिडेट की जगह आपने अपना नेम लिख देना है, सी एन आई सी आपने लिख देना है, ठीक है, बस ये चीज़ें और that's it. उसके बाद आप जब इसे बैंक लेके जाओगे, बैंक कौन से जाना है, आपने नेशनल बैंक की किसी भी ब्रांच में चले जाना है। ऑनलाइन सबमिट नहीं होगा ये, ठीक है, ऑनलाइन नहीं होगा, फिजिकल ही होगा। आपने जाके इसे सबमिट करवाना है। सबमिट करवाएंगे तो वो क्या करेंगे कि ये जो बैंक कॉपी है और ये जो ट्रेजरीज कॉपी है वो ये अपने पास रख लेंगे, दो कॉपीज़। आपको वापस कौन से देंगे, दो कॉपीज़। कौन कौन सी, कैंडिडेट्स कॉपी और एफ पी एस एस कॉपी, दो कॉपीज़ दी, ठीक है। आपको उसमें वो एक नंबर भी लिख के देंगे, ठीक है। आपने वो नंबर जो है, मैंने आपको जो प्रीवियस video में बताया है कि आपने अपनी प्रोफाइल बनाने के बाद अप्लाई जो करना है, वहाँ पे वो आपसे बैंक जो है इसका नंबर मांगेंगे Challan का, तो वो वहाँ पे नंबर आपने लिख देना है। तो पहले आपने Challan फिल करना है, Challan जमा करवाना है, उसके बाद वहाँ पे जाके अप्लाई करने के बाद वहाँ पे वो नंबर लिख देना है और सिंपली आपका अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद जो बाकी दो कॉपीज़ रह गई उनका क्या? उनका ये होगा कि जैसे कि आपका नेम से शो हो रहा है, आप वो दोनों कॉपीज़ जो है वो अपने साथ लेके जाएंगे जब आपका टेस्ट होगा, और ये fpsc जो है अपनी कॉपी अपने पास रख लेगा, आपके पास एक ही कॉपी बचेगी जो कि कैंडिडेट कॉपी होगी। सो I hope कि आपको सारी चीज़ें पता चल गई हैं। Thank you.